पिछले इलेक्शन में बदलाव आया था तीस पैसे, इस बार 105 परसेंट बदलाव आएगा।
इस समय हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं सामाजिक कारकुन फरीद अहमद मीर जी, जिनका ताल्लुक तहसील मेंढर डिस्ट्रिक्ट पुंछ से है। अक्सर जो है जम्मू कश्मीर की आवाज़ को जो है बुलंद करते हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आके। आज हमारे साथ आए हैं बातचीत करने के लिए, तो इनसे जानने की कोशिश करेंगे क्या आज जो है इनका मुद्दा है। मुद्दा क्या है आज का, विशेष क्या मुद्दा है, लोगों को भी पता चले और हमें भी बताएं।
सबसे पहले तो मेरी ये गुजारिश रहेगी, जो मैं सिर्फ एक मिनट में ख़त्म करूँगा, उसके बाद मेरा इंटरव्यू शुरू होगा। वो ये है कि मैं पिछले दिनों में एडमिट था अमृतसर में, मैं यहाँ था नहीं, तो जो किलिंग हुई पुंछ रजौरी में, जिसमें हमारे पांच वीर जवान आर्मी के शहीद हुए, मेरी गवर्नमेंट से ये अपील रहेगी कि उनके घरों को ज़्यादा से ज़्यादा कोऑपरेट किया जाए, उनके बच्चों को, उनके परिवारों को। उसी के साथ साथ में जो तीन सिविलियन हमारे शहीद हुए जनाब, उनकी इतनी सहायता की जाए, उनकी इतनी हेल्प की जाए कि उनके वो ज़ख्म तो नहीं हम भर पाएंगे, लेकिन उनको ये महसूस हो कि हम किसी मुल्क में रहते हैं और हमारे मुल्क का बड़ा नाम है हिंदुस्तान। वो ये है कि पिछले दिनों आपने सुना, आप ही मेरे ख्याल में दे रहे थे एक इंटरव्यू, मैं वहाँ अमृतसर में सुनता रहता था कि पंच, सरपंच और BDC, डीडीसी हैं अभी, BDC का पीरियड पूरा हो गया। इसके लिए मैं Government of Jammu and Kashmir के एलजी जनाब मनोज सिन्हा साहब से ये गुजारिश करूँगा, लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब, सब जगहों पे आप नहीं पहुँच पाते, आपका भी बड़ा बहादुरी का काम है, आपको सल्यूट करता हूँ कि आप जहाँ पे भी कोई इंसिडेंट होता है आप पहुँच जाते हैं, लेकिन हर जगह पे आप नहीं पहुँच पाते। पंच, सरपंच या BDC, इसका मतलब ये है कि पब्लिक के चुने हुए नुमाइंदे होते हैं। रात को 12 बजे ये दरवाज़ा ना खोलें तो लोग धक्का मार के खुलवा के इनके पास चले जाते हैं और अपनी बात रखते हैं। ये आगे बात रखते हैं तो लोगों के काम होते हैं। इनका पीरियड पूरा होने से पहले ही अनाउंसमेंट हो जाना चाहिए था इलेक्शन का, लेकिन वो नहीं हो पाया।
कल कल ही बयान आया है एलजी साहब का, ये कहते हैं कि हम जम्मू कश्मीर में बहुत जल्द जो है चुनाव कराएंगे पंचायत म्यूनसिपलिटी के। डीलिमिटेशन प्रोसेस जो है पंचायत हर एक वार्ड में चल रहा है, जहां ओबीसी जो समुदाय के लोग हैं वो कह रहे हैं कि हमें भी जो है इसका जो है ई कैटेगरी के जो रिजर्वेशन है हमें दी जाए। वो चल रही है, जो ही मुकम्मल होगी तो हम जो है चुनाव कराएंगे। कब कराएंगे, अब जो है एक डेडलाइन तो दी नहीं है। आप क्या चाहते हैं कि इलेक्शन कब होने चाहिए, पार्लियामेंट इलेक्शन से पहले या बाद में?
मैं ये कहूँगा कि जिस तरह लोगों ने अपनी डिमांड रखी है, उनकी डिमांड को सबसे पहले पूरा किया जाए। ओबीसी के लोग कौन हैं जी? हम ही हैं ना, हमारे ही लोग हैं।
आ, जिस तरह एसटी वालों को एसटी मिली हुई है पहाड़ियों का एक बिल पास होना था वो नहीं हुआ उसको भी करें। ओबीसी वालों की बात सुने। लेकिन जहाँ तक इलेक्शन की बात है पार्लियामेंट इलेक्शन से हम कब मना कर रहे हैं जनाब? इलेक्शन जो भी गवर्नमेंट कराए हम अप्रिशिएट करते हैं लेकिन पार्लियामेंट इलेक्शन से पहले पंचायत का इलेक्शन करवा के उसके बाद पार्लियामेंट इलेक्शन को करवाएँ। लोगों से ये मेरी गुजारिश रहेगी।
आप चाहते हैं लोगों के चुने हुए नुमाइंदे होने चाहिए?
जनाब, लोगों के चुने हुए नुमाइंदों से ही गरीब आदमी जी सकता है।
ठीक है, गरीब आदमी जीत सकता है। तो हमें बताइएगा पाँच साल का जिस तरह से टेनर रहा है उनका, पंचीज पंचीज़ का, नायब सरपंचीज़ का, फिर सरपंचीज़ का, किस तरह से आपके इलाके में, आपकी वार्ड में काम हुए हैं, बताएं ज़रा।
हाँ खान साहब, आपकी पत्रकारिता को सल्यूट करना पड़ेगा, क्योंकि जो बात आ, बाकी वाले थोड़ी झिझक के पूछते हैं वो आप खुल के, क्योंकि खान साहब हैं आप, तो आपकी बात में दम होता है। काम की अगर बात की जाए तो काफ़ी सारे लोगों को ये मेरे से अलावा भी पता है कि यानी कि मान के चलो सौ परसेंट नहीं, पचास परसेंट नहीं, तीस परसेंट हो जाना चाहिए थे, तो उसमें से मान के चलो बीस परसेंट या पंद्रह परसेंट काम हुए हैं। आ, जो नुमाइंदा हम चुनते हैं उसमें हम एक कसर रख देते हैं।
नहीं, हमें, मैं आपकी वार्ड के बारे में पूछ रहा हूँ, क्या आपके वार्ड में काम हुए हैं पूरे?
वार्ड के अंदर जो आ, काम हुए हैं उसके लिए मैं अपनी वार्ड की सरपंच मैम को सल्यूट करता हूँ। अच्छे काम किए हैं उस लेडीज़ ने, और मेरी बहन समझ के मैं उसको कहता हूँ कि अगर नसीर बेगम की तरह हर आदमी अपने वार्ड में काम करे, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ खान साहब।
जी जी जी।
आप जाएं ज़रा, अड़ी मर्दाना शाह पंचायत के रहने वाले हैं हम। जिन घरों में कभी सौ साल किसी ने नहीं सोचा था, वहाँ पे उसने पंप लगवा दिए। मैं उनसे लड़ाई भी करता रहता हूँ, उनसे बहुत लड़ता हूँ, लेकिन उसके काम को ज़रूर सल्यूट करता हूँ कि हमारी सरपंच ने काम किए। रही बात डीडीसी की और रही बात वीडीसी की, अगर मैं झूठ बोलता हूँ तो मेरे मेंढर में एक जांच करवा के जब मैं जम्मू में आऊँ तो थूकना मेरे मुंह पे, कहना ये ये मीर नहीं था, ये झूठ बोल रहा था, चोर है ये।
क्यों, क्या BDC ने वहाँ काम नहीं करे क्या?
जनाब, खुदा गवाह है, मैं नहीं कह रहा हूँ कि हमें इलेक्शन में उनके साथ हमने ये किया कि जैसे हम एक माँ के बेटे हैं, एक माँ के पेट से जन्म लिया है। लेकिन डीडीसी हजरात या वीडीसी हजरात का मेरी मर्दाना शाह पंचायत के अंदर कोई।
आप ही तो कह रहे हैं कि इलेक्शन कराए जाएं और इलेक्शन जो है पार्लियामेंट इलेक्शन से पहले होने चाहिए। आप कह रहे हैं कि वहाँ मेरे वार्ड में काम हुआ है, सरपंच ने काम किया है, BDC ने काम किया है, तो फिर जो है कि एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे जो है बीडीओ को जो चुना गया है, क्या वो जो काम करेंगे आपको वो पसंद नहीं है या लोगों के काम वो नहीं कर सकते?
देखें, जो काम हुए उसके लिए मैंने कह दिया, जो नहीं हुए उसके लिए भी कह दिया, क्योंकि बेडर आदमी हूँ, डरता नहीं हूँ, अल्लाह से डरता हूँ, अल्लाह के रसूल से डरता हूँ और अपने माँ बाप से डरता हूँ। डर तो किसी का रखता नहीं दिल में, क्योंकि मैंने ना किसी से फंड लिया आज तक, ना इसके बाद लूँगा कभी। सरपंच गरीब परिवार से है, ख़ानदानी लड़की थी, उसने काम किए तो मैंने उसको अप्रिशिएट किया, लाट ऑफ थैंक्स किया। डीडीसी के काम हमारी पंचायत में नहीं हुए तो मैंने आपको कह दिए।
आप तो लोगों की हमेशा आवाज़ उठाते हैं, नाराज़गी और राज़गी जो है वो अलग की बात है, वो बात की बात है, लेकिन जो लोगों के मुद्दे हैं, जो काम नहीं हुए, वो तो आप उठा सकते हैं। आप तो Social Activism कर रहे हैं, समाजी कारकुनान हैं, आवाज़ उठाना आपका काम है और राइट है आपका।
जहाँ तक काम की बात है, मैंने आपको कहा कि मोहल्ला कॉलोनी के अंदर मस्कीन, मजलूम, बेसहारा लोग रहते हैं, उनके लिए हमने डीडीसी साहब को रिक्वेस्टिया तौर कहा कि जनाब अल्लाह राह वहाँ पे दो पंप्स दिए जाएं, कभी नहीं, क्योंकि वहाँ पे बड़ा आदमी कोई नहीं रहता, लेग पीस फ्राई नहीं होते, तो कहाँ से वहाँ पंप लगेंगे।
मुझे बताएं, क्या आने वाले वक्त में जब चुनाव होंगे बदलाव देखने को मिलेगा? लोग ऐसे नुमाइंदे को चुने जिससे जो है उनको मुफाद मिले, उनका काम हो, ऐसा देखने को मिल सकता है क्या? क्या वही लोग रिपीट होंगे?
मैं इसी पे खान साहब आना चाहता हूँ। आप पिछले इलेक्शन में बदलाव आया था तीस पैसे, इस बार एक सौ पाँच परसेंट बदलाव आएगा। जिन लोगों ने काम किए उनको परमानेंट किया जाएगा और जिन्होंने काम नहीं किए उनको डिसएंगेज नहीं, उनको टर्मिनेट किया जाएगा, जिस तरह मुलाजिम को नौकरी से निकाला जाता है।
चलें जी, बहुत शुक्रिया। जिस तरह से डिस्कशन की हमारे साथ, पूरे जो हवाला दिया मेंढर का, किस तरह से काम हुआ, किसने काम किया, कैसे हुआ। अब आने वाले वक्त में जब चुनाव होंगे वहाँ पंचायत के, उसमें पंचेस चुने जाएंगे, सरपंचेस चुने जाएंगे और उसके बाद BDC भी होंगे, तो कौन से ऐसे लोगों को जो है फिर से चुना जाएगा जो लोगों के काम आएंगे, गरीब गुरबा लोगों के काम करेंगे? ये फ़िलहाल जो है आने वाला वक्त ही बताएगा जब इलेक्शन होंगे और कौन से ऐसे लोग होंगे जो वही रिपीट होंगे या नए लोग होंगे जो गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते होंगे और गरीबों के काम करेंगे। फ़िलहाल जो है आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर रखें। धन्यवाद।